दोस्तो रोजमेरी को गुल महंदी के नाम से भी जाना जाता है रोजमेरी रसोई घर में सबसे अधिक पाये जाने वाली जड़ी बूटियों में से एक है इसमें ना केवल एक अद्वुट सुवाद और सुगंध होती है बलकि यह सुवास के लिए भी बहुत लापकारी होती है तो आए जानते हैं रोजमेरी के मुख्य फायदों के बारे में नमबर एक यादाश्ट में सुधार के लिए यह यादाश्ट में सुधार और बुध्धिवा ध्यान को बढ़ाने में साहिता करता है यह बुजूर्गों में संग्यानात्म गतिविधी को उतेचत करने में मदद करता है और साथ ही साथ ऐलजाइमर या डिमेंशिया के रोग्यों के लिए भी लापकारी होता है नमबर दो तनाओं को दूर करने में रोजमेरी के सुगन को मूट के सुधार, मन को शांत रखने और चिंता या तनाओं से राहत दिराने के लिए उपयोग किया जाता है अरोमत हरेपी में भी तनाओं के लिए रोजमेरी के तेल का उपयोग किया जाता है इसलिए जब भी आप बेचैनी या चिंता का अनुभव करें तो इस तेल का इस्तमाल ज़रूर करें नमबर दीन प्रतिरक्षा को मजबूत बनाए रोजमेरी में एंटी ओक्सिडेंट्स सुजन को कम करने वाले और एंटी कार्सिनोजैनिक गुड होते हैं यह विभिन, रोगों और बहारी तत्वों के खिलाफ आपके शरीर की रक्षा करता है टोजमेरी में कई महत्वपूर एंटी ओक्सिडेंट्स पाई जाते हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाने में सहयक होते हैं नमबर चार संक्रमन से बचाएं यह विशेश रूप से बैक्टीरिया के संक्रमन के खिलाफ शक्तिशाली होता है विशेश कर पेट के बैक्टीरिया इसी तरह से ये स्टेफ संक्रमन को रोकने में भी मदद करता है जिसकी वज़े से हर साल हजारों लोगों की जांग चली जाती है रोजमेरी खराब पेट, कब्स, सूजन, दस्त आदि के लिए एक प्राकर्तिक उपाय के रूप में इस्तिमाल किया जाता है इसके सूजन को कम करने वाले और उतेजय गुण काफी हद तक कब्स, सूजन, दस्त का इलाज कर सकती है नमबर 6, सांसों के बद्बू से राहत दिलाएं एक प्राकर्तिक जिवान रोधी एजेन के रूप में यह एक शांदा ब्रेथ फ्रेशन के रूप में काम करता है इससे आपके मौखिक स्वास्ते में सुधार होता है नमबर 7, रख्ट परिसंचरन के लिए रोज मैरी शरीर के लिए उत्तेजक के रूप में कार्य करता है और लाल रख्ट कोशिकाओं के बनने और रख्ट प्रभाव को बढ़ा देता है नमबर 8, सिरदर्द का इलाज है दर्द से प्रभावी जगे पर इसका पेस्ट का उप्योग बहुत ही लापकारे साबित होता है जब यह मौखिक रूप से खाया जाता है तो यह एक दर्द निवारक के रूप में कार्य करता है वास्तव में रोज मेरी के सबसे ब्लोक प्रिय उपयोगों में से एक है माईग्रेन के उपचार के लिए इसका उपयोग करना नमबर नोव सूजन का उपचार करे रोज मेरी में सूजन को कम करने वाले एजिन्स होते हैं कौर्नसौल और कौर्नसक आसिड दो शक्तिशाली एंटी आक्सिदिन्ट और सूजन को कम करने वाले योगिक होते हैं जो रोज मेरी में पाए जाते हैं यहें योगिक मान स्पेशियों, रख वहिकाओं और जोणों की सूजन को कम करने में सायक होते हैं नमबर 10 प्रवावित कर सकते हैं और तुछा के युवा गुडवाता को सुधाने के लिए लापकारी होते हैं इसके अलावा यह तुछा के कालेपन को ठीक करने और तुछा को हाइड्रेडित रखने में मदद करता है